Hello guys, welcome back to our new video. तो आज हम एक ऐसे टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, अवतल दर्पण यानी कि concave mirror. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अवतल दर्पण में वस्तु की छह स्थितियां होती हैं। छह जगह पर वस्तु को रखने पर उसके छह तरीके से प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं। तो इसको लेकर हम लोग अक्सर कंफ्यूज रहते हैं कि कहाँ पर वस्तु रखें तो कहाँ पर प्रतिबिंब बनेगा। तो आज एक ही वीडियो के माध्यम से आप सभी को ये कन्फ्यूज़न हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। तो आइए देख लेते हैं फटाफट। ये एक अवतल दर्पण है जिसका ये पोल हो गया P और मुख्य फोकस F और radius of curvature C। P और F के बीच की दूरी C और F के बीच की दूरी बराबर होगी, यानी कि P और F, F और C एक दूसरे के बराबर होंगे। तो ये F जो है एक्सिस के हिसाब से अगर देखें तो बाएं साइड पड़ता है तो ये नेगेटिव होगा अवतल दर्पण में। और ये वस्तु की स्थिति जो है एक नंबर पर यानी कि अनंत पर रखी हुई है, दो नंबर पर यानी कि अनंत और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच में, तीन नंबर पर यानी कि रेडियस ऑफ कर्वेचर पर, और चार नंबर यानी कि रेडियस ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में, पाँच नंबर यानी कि फोकस पर। तो ये और छठवां नंबर हो जाएगा फोकस और पोल के बीच में। ठीक है, तो ये छह स्थितियां वस्तु की हैं। इन छह जगहों पर रखने पर इसके प्रतिबिंब कहाँ कहाँ प्राप्त होंगे ये हमको देखना है। यहाँ से जो भी किरण जाएगी, चाहे वो एक नंबर हो, चाहे दो नंबर हो, तीन, चार या पाँच नंबर हो, सभी से एक किरण जो है मुख्य अक्ष के समांतर गुजरती है। ये तो आप सभी लोग जानते ही हैं। तो ये जो हो सभी स्थितियों के जो है तीर को मिलाते हुए एक समांतर रेखा हम खींच देंगे, मुख्य अक्ष के समांतर रेखा, जो कि परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर गुजर जाएगी। ये देखिए, ये जो लाइन है ये मुख्य अक्ष के समांतर है और परावर्तित होने के बाद फोकस से होकर निकल जाती है। तो इतना तो सबको पता है कि कोई भी किरण जो मुख्य अक्ष के समांतर आती है वो हमेशा फोकस से होकर गुजर जाती है। अगर नहीं पता है तो आप लोग जान जाइए कि ऐसा उत्तल लेंस में भी हमने आपको बता रखा है पहले भी। तो एक किरण ये समांतर आएगी, फोकस से होकर गुजर जाएगी। और वस्तु अगर अनंत पर है तो दूसरी किरण जो आती है वो भी मुख्य अक्ष के समांतर ही आएगी और फोकस से होकर गुजर जाएगी। तो इसका जो प्रतिबिंब प्राप्त होगा एक नंबर का, वो फोकस पर प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, ये एक नंबर का प्रतिबिंब एक नंबर पर प्राप्त हो गया फोकस पर। और ये कैसा प्रतिबिंब होगा? बहुत छोटा, यानी कि बिंदु के आकार का। अब आते हैं दो नंबर की बात करते हैं। दो नंबर पे अगर वस्तु रखी जाएगी यानी कि रेडियस ऑफ कर्वेचर और अनंत के बीच में, तो इससे जो पहली रेखा तो जाएगी मुख्य अक्ष के समांतर और फोकस से होकर गुजर जाएगी, और दूसरी रेखा जो होगी उसको हम गुजारेंगे फोकस से, दूसरी लाइन जो है फोकस से गुजारेंगे, उसके बाद ये दर्पण से परावर्तित होने के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। तो आइए इसको ड्रॉ कर लेते हैं। फोकस से होकर अगर हम इसको गुजारते हैं तो ये मुख्य अक्ष के समांतर होकर निकल जाएगी। तो ये लाल वाली लाइन जो है फोकस से होकर गुजरती है, दर्पण से टकराने के बाद ये मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। ये रहा। अब ये दोनों को कहाँ पर काटती है, जिस बिंदु पर काट रही है वहाँ से एक लंब डालेंगे मुख्य अक्ष पर, ये हो जाएगी हमारी प्रतिबिंब की स्थिति। तो आप लोग देख रहे हैं कि अगर वस्तु रेडियस ऑफ कर्वेचर और अनंत के बीच में है तो प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, रेडियस ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में, दो नंबर पर। और कैसा बन रहा है, वस्तु से छोटा बन रहा है, उल्टा बन रहा है और वास्तविक बन रहा है। वास्तविक है इसलिए उल्टा है, ठीक है, ये क्लियर हो गया। इसी तरह से ठीक अब हम लोग देख लेते हैं कि अगर वस्तु तीन नंबर स्थिति पर रखी जाती है, यानी कि रेडियस ऑफ कर्वेचर पर अगर रखी जाती है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। तो एक लाइन तो ऐसे ही मुख्य अक्ष के समांतर होकर हम लोग निकाल देंगे फोकस से होती हुई, और दूसरी लाइन फोकस से होकर गुजारेंगे तो वो मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। अगर फोकस से गुजारेंगे तो ये नीली वाली लाइन देख रहे हैं आप लोग, ये मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी परावर्तन के पश्चात। और ये पहली लाइन को कहाँ पर काट, जहाँ पर काटती है वहाँ से मुख्य अक्ष पर लंब डाल देंगे, ये रहा लंब, तो ये हो जाएगा हमारा प्रतिबिंब का स्थिति तीन नंबर का। तो यानी कि अगर वस्तु को हम रेडियस ऑफ कर्वेचर पर रखेंगे अवतल दर्पण के सम्मुख, तो उसका प्रतिबिंब जो है वो रेडियस ऑफ कर्वेचर पर ही प्राप्त होगा, उल्टा, बराबर और वास्तविक। वस्तु चार नंबर पर है, यानी कि फोकस और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच में है। फोकस से गुजरने के बाद ये मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगा और पहली किरण को जिस बिंदु पर काटता है उस बिंदु को मुख्य अक्ष से अगर लंब डाल देंगे तो ये हमारा प्रतिबिंब का स्थिति प्राप्त हो जाएगा। यानी कि चार नंबर पर वस्तु यानी कि फोकस और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच रखते हैं तो उसका जो प्रतिबिंब प्राप्त होता है रेडियस ऑफ कर्वेचर और अनंत के बीच में प्राप्त होता है। और प्रतिबिंब कैसा है, उल्टा है और बड़ा है वस्तु से और वास्तविक है। इतना क्लियर हो गया। अब देख लेते हैं कि पाँच नंबर पर अगर वस्तु रखी जाएगी तब कहाँ प्रतिबिंब प्राप्त होगा। अब देखिए वस्तु अगर पाँच नंबर पर यानी कि फोकस पर रखी जाएगी तब क्या करेंगे, तब इसका जो है अब मुख्य अक्ष के समांतर वाली तो गुजार देंगे, सीधा निकल गई। अब दूसरी जो फोकस से गुजारते थे, अभी फोकस से तो गुजर नहीं सकती, तो यहाँ पर क्या करेंगे, रेडियस ऑफ कर्वेचर से गुजार देंगे। ठीक है, रेडियस ऑफ कर्वेचर यानी कि सी से गुजारेंगे। या ये आपको ड्रॉ करके दिखाते हैं तब क्लियर हो जाएगा।
पाँच नंबर से ये रहा। अभी इसको जो है पीछे की तरफ मिलाएंगे डैश डैश या करके, तो दर्पण से टकराने के पश्चात वो पहली किरण के समांतर हो जाएगी, यानी कि आपस में मिलने की संभावना नहीं दिख रही है, यानी कि वस्तु की प्रतिबिंब जो बनेगी वो अनंत पर बनेगी और बहुत बड़ी बनेगी। अनंत पर है तो मतलब बड़ी ही है, बहुत बड़ी है। इसी तरह से छः नंबर पे अगर हम वस्तु रखेंगे फोकस और पोल के बीच में, एक किरण तो समांतर होकर टकराने के बाद फोकस से गुजर गई, दूसरी किरण भी हम रेडियस ऑफ कर्वेचर से गुजारेंगे तो ये देखिए ये नीचे की ओर तो इधर कहीं मिलेगी नहीं, फैलती चली जा रही है, लेकिन ऊपर की ओर अगर देखेंगे तो ये सिकुड़ रही है, यानी कि पीछे कहीं ना कहीं जाकर एक दूसरे से मिल जाएंगी। तो इसको हम लोग पीछे बढ़ाकर अगर मिला देते हैं तो ये हमारा जो है प्रतिबिंब की स्थिति प्राप्त हो जाएगी। तो यानी कि अगर वस्तु फोकस और पोल के बीच में रखी जाती है तो उसका प्रतिबिंब जो है बड़ा बनता है, सीधा बनता है और काल्पनिक बनता है। वस्तु के पीछे है, मिरर के पीछे है, यानी कि काल्पनिक है और सीधा है। तो ये हो गया हमारे छह स्थितियाँ वस्तु की, जिससे कि छह तरीके के प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं। इसी तरह से अगर आप उत्तल लेंस का टॉपिक अगर समझना चाहते हैं एनिमेटेड वीडियो के माध्यम से, तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप लोग उसको ज़रूर से ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरीके की Conceptual लर्निंग के लिए।